और इस वक्त की बड़ी खबर UTTARPRADESH की सिरसागंज विधानसभा से बीजेपी में गए मुलायम सिंह यादव के समधी को हार का सामना करना पड़ा है। सिरसागंज से हरिओम यादव को करारी हार मिली है। सपा उम्मीदवार ने पचास हजार वोटों से हरिओम यादव को शिकस्त दी है। सपा छोड़ना हरिओम यादव पर भारी पड़ गया। जब तक सपा में रहे चुनाव जीतते रहे, जैसे ही सपा को छोड़ा चुनाव हारना पड़ गया। बीजेपी से पहली बार चुनाव लड़े और हरिओम यादव को हार का सामना करना पड़ा। सपा उम्मीदवार सर्वेश सिंह ने हरिओम यादव को चुनाव में हराया है। अखिलेश यादव और रामगोपाल यादव पर आरोप लगाकर हरिओम यादव सुर्खियों में आए थे और जब समाजवादी पार्टी में दो हज़ार सत्रह के वक्त झगड़ा हुआ था तब हरिओम यादव शिवपाल सिंह यादव के खेमे के नेता माने जाते थे और हरिओम यादव ने दो हज़ार उन्नीस लोकसभा चुनाव में शिवपाल सिंह यादव का काफी साथ दिया था। लेकिन अब जब दो हज़ार बाईस का चुनाव हुआ तो हरिओम यादव सपा छोड़कर बीजेपी में चले गए और बीजेपी में जाते ही उन्हें हार का सामना करना पड़ा है। पचास हजार वोटों से हरिओम यादव की सिरसागंज विधानसभा सीट पर हार हुई है और सपा उम्मीदवार सर्वेश सिंह ने हरिओम यादव को हराया है। बीजेपी में गए मुलायम सिंह यादव के समधी को हार का सामना करना पड़ा है। सिरसागंज से हरिओम यादव को करारी हार मिली है। सपा उम्मीदवार ने पचास हजार वोटों से हरिओम यादव को शिकस्त दी है। सपा छोड़ना हरिओम यादव पर भारी पड़ गया। जब तक सपा में रहे चुनाव जीतते रहे, जैसे ही सपा को छोड़ा चुनाव हारना पड़ गया। बीजेपी से पहली बार चुनाव लड़े और हरिओम यादव को हार का सामना करना पड़ा। सपा उम्मीदवार सर्वेश सिंह ने हरिओम यादव को चुनाव में हराया है। अखिलेश यादव और रामगोपाल यादव पर आरोप लगाकर हरिओम यादव सुर्खियों में आए थे और जब समाजवादी पार्टी में दो हज़ार सत्रह के वक्त झगड़ा हुआ था तब हरिओम यादव शिवपाल सिंह यादव के खेमे के नेता माने जाते थे और हरिओम यादव ने दो हज़ार उन्नीस लोकसभा चुनाव में शिवपाल सिंह यादव का काफी साथ दिया था। लेकिन अब जब दो हज़ार बाईस का चुनाव हुआ तो हरिओम यादव सपा छोड़कर बीजेपी में चले गए और बीजेपी में जाते ही उन्हें हार का सामना करना पड़ा है। पचास हजार वोटों से हरिओम यादव की सिरसागंज विधानसभा सीट पर हार हुई है और सपा उम्मीदवार सर्वेश सिंह ने हरिओम यादव को हराया है।